इन तस्वीरों के आगे क्या बयान देना चाहेंगे दिल्ली पुलिस के वो तमाम अधिकारी जो अधिकारी दावा करते हैं और शराब यहाँ खुलेआम बेची जा रही है। आप ये देखिए, for sale in Haryana only, ये हरियाणा की शराब है जो दिल्ली में बिक रही है। कब से आप दारू बेच रही हैं? जवाब तो मैम देना पड़ेगा ना, नहीं जवाब देंगे। शराब का जो धंधा है वो देश की राजधानी दिल्ली में खुलेआम हो रहा है, ये दिखा दीजिए। नमस्कार, मैं हूं Himanshu और आप देख रहे हैं इस वक्त Jhalko Delhi. एक ऐसे मामले का पर्दाफाश हम इस वक्त करने वाले हैं, इस वक्त एक ऐसी न्यूज को हम एक्सपोज करने वाले हैं जो आपकी आंखें खोल देने वाली है। देश की राजधानी दिल्ली का एक ऐसा इलाका bawana, जहां शाहबाद डेयरी थाना यहाँ का पड़ता है। आपको बता दें ये शाहबाद दौलतपुर का इलाका है और यहाँ पर झुग्गियों में अवैध तरीके से शराब बेची जा रही है। जी हाँ, अवैध तरीके से शराब के जो नुक्कड़ हैं वो यहाँ बने हुए हैं। हम यहाँ पर गली नाली की खबरें करने के लिए आए थे, यहाँ की समस्याएं दिखाने के लिए आए थे, मगर यहाँ के लोगों ने यहाँ की एक सबसे बड़ी समस्या बताई, वो घरों में जिस तरीके से प्राइवेट शराबें बेची जाती हैं वो समस्या सामने आई। हम अपनी बुलंद आवाज के साथ आपको हम दिखाते हैं। यहाँ पर कुछ देर पहले यहाँ की मालकिन बैठी हुई थी, जैसे ही मीडिया और कैमरे को देखा वो यहाँ से फरार हो गई। ये देखिए, इस बाल्टी में शराब भरी हुई है। ये शराब बहुत कुछ अपने आप में बयां कर रही है। जिस तरीके से यहाँ पर प्राइवेट, अ, शराब बेची जा रही है, यही मालकिन है, क्या कहेंगे ये शराब? ये दिखाइए मेरे कैमरे, कब से बेच रही हैं, कब से कारोबार कर रहे हैं? और ये शराब भी लोकल है, आप दिखाइए, कोई कंपनी नहीं है इस पर, ना ही किसी सरकार का नाम है, और इस पर लिखा है for sale in Haryana only. ये सिर्फ हरियाणा की शराब है जो दिल्ली में अवैध रूप से बेची जा रही है। यहाँ पे आप दिखाइए, इस पर लिखा हुआ है for sale in Haryana only, ये पढ़िए आप। और शर्म कीजिए दिल्ली पुलिस, और शर्म कीजिए यहाँ के प्रशासन, और शाहबाद डेयरी जो थाना यहाँ का है उनको भी शर्म आनी चाहिए कि उनके इलाके में किस तरीके का कारोबार चल रहे हैं। ये दिखाइए, इन तस्वीरों के आगे क्या बयान देना चाहेंगे दिल्ली पुलिस के वो तमाम अधिकारी जो अधिकारी दावा करते हैं और शराब यहाँ खुलेआम बेची जा रही है। आप ये देखिए, शराब बेची जा रही है। सरकारी ठेकों की बात करने वाले लोग शराब यहाँ पर बेच रहे हैं। क्या कहेंगे, क्या कहना चाहेंगे, कब से शराब यहाँ पर बेच रही हैं आप, बताइए मुझे। दर्शक देख रहे हैं आपको, आपने जैसे ही हमें अंदर देखा आप अंदर से उठ के भागी आई बाहर, मगर मेरे को आप समस्या आप बताइए। आइए आगे लेके आइए आप कैमरा, बताइए कब से आप दारू बेच रही हैं?
जवाब तो मैम देना पड़ेगा ना, नहीं जवाब देंगे तो देखिए कुछ बोलने को तैयार नहीं है। यही वो मालकिन थी और यही यही वो घर है जिस घर में अवैध तरीके से ये शराब बेची जा रही है। शराब का जो धंधा है वो देश की राजधानी दिल्ली में खुलेआम हो रहा है। ये दिखा दीजिए, पूरी की पूरी बाल्टी शराब से भरी हुई है। और इस इलाके में जिस तरीके से घरों में अवैध तरीके से शराब बेची जा रही है ना, सवाल पुलिस प्रशासन पर उठता है, सवाल सरकार पर उठता है। आपके इलाके में जिस तरीके से ये शराब बेची जा रही है, आप लोग विरोध नहीं करते हैं क्या? बोलिए, घबराइए नहीं।
मैं वहाँ नहीं बोली तो मैं बोलना आता नहीं तो क्या करूँ मैं? मेरे बोलना।
चलिए ठीक है, आपको बता दें कि जो मोहल्ले वाले हैं उनमें ये डर है कि कहीं अगर हम इनके सामने बोलते हैं तो कल को उनके ऊपर कोई बन ना आ जाए, इसलिए वो लोग बोलने को तैयार नहीं है। मगर लोगों ने, हम जैसे ही यहाँ आए, हमें कुछ लोगों ने बताया कि यहाँ पर अवैध तरीके से शराब बेची जा रही है। और आप ये देखिए, यही वो बाल्टी है और ऐसी न जाने कितनी बाल्टियां होंगी जिनमें इस तरीके से अवैध शराब बेची जा रही है। कुछ बड़े सवाल हम इस वक्त उठा रहे हैं, ये दिखाइए, आप इनको देखिए और कुछ बड़े सवाल मेरे सुन लीजिए इस वक्त। पहला सवा, सवाल कि ये शराब की बोतलें आती कहाँ से है? दूसरा सवाल, इन शराब की बोतलों को लाता कौन है? तीसरा सवाल, ये खुलेआम ऐसे बाजारों में, ऐसे घरों में बिकती कैसे हैं? चौथा, और अगर ये बिकती हैं तो क्यों पुलिस की नजरें इन पर नहीं जाती हैं? क्यों खुलेआम यूं शराबें इस इलाके में बिक रही हैं? आखिर कौन जिम्मेवार है? और इस वाली बोतल पे तो लिखा भी हुआ है for sale in Haryana only, ये हरियाणा की शराब है जो दिल्ली में बिक रही है। आप इन हालातों को देखिए और इन हालातों पर शर्म कीजिए। क्या आपकी राय है, नीचे कमेंट सेशन में जरूर बताएं। इसी के साथ कैमरा पर्सन मानव के साथ मैं Himanshu, Jhalko Delhi, bawana.